Bangladesh और पाकिस्तान के भीतर हिंदुओं की आबादी को कम करने के लिए कितने प्रयोग किए जा रहे हैं और कैसे उन्हें निशाना बनाया जा रहा है और कैसे उनकी जनसंख्या दिन प्रतिदिन कम होती जा रही है, भारत सरकार की तरफ से क्या प्रयोग किए जा रहे हैं और क्या इंदिरा गांधी से लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कदम उठाए, ये जानना बेहद जरूरी है। Bangladesh में जो कुछ भी हो रहा है वो आपकी आंखों के सामने हो रहा है, लेकिन जब आप अपनी आंखें बंद करेंगे उसके पीछे भी एक दुनिया है और वहां जो कुछ होता है वो शायद आप नहीं देख पाते हैं। sheikh hasina को कुर्सी से हटाने का जो मकसद था आंदोलनकारियों का, वो मकसद खत्म तब हो जाना चाहिए था जब वो आंदोलन खत्म हो गया, लेकिन अचानक हिंदुओं पर हमले हुए, हिंदुओं मंदिरों पर हमले किए गए और वहां पर एक ऐसे तबके को निशाना बनाया गया जिनकी संख्या कम है। सबसे पहले एक एक कर समझेंगे कि इसकी कहानी की शुरुआत कहां हुई और जब भारत का बंटवारा हुआ तो पाकिस्तान ने इसमें कैसे एक नई चिंगारी छेड़ी जिसका अंजाम बहुत बुरा होने वाला था। आप यहां पे कई क्रांतिकारियों का नाम लेंगे और बहुत से लोगों को जिम्मेदार बताएंगे कि उस व्यक्ति की एक गलती थी, गलती ना होती तो शायद आज हिंदुस्तान को यह सजा न भुगतना पड़ता। तो ये बात आपको समझाते हैं कि कैसे 10 करोड़ पॉपुलेशन से दुनिया भर में 50 करोड़ पॉपुलेशन हुआ और उस पॉपुलेशन का जो पूरा इंपैक्ट है वो हिंदुस्तान के ऊपर कैसे आया। 1947 में जब भारत की, जब बंटवारा हुआ और आज़ादी के दौरान जो मुस्लिम आबादी थी टोटल 10 करोड़ बताई जाती थी, लेकिन उस वक्त 3.5 करोड़ मुसलमान जो है हिंदुस्तान में रह गए और लगभग 6.5 करोड़ जो मुसलमान थे उन्होंने पाकिस्तान को चुना। और उसी बीच जो पाकिस्तान में कुछ एस सी एस टी या फिर वो हिंदू परिवार थे जिनकी आर्थिक स्थिति बहुत बुरी थी और वो किसी कारण से पाकिस्तान से हिंदुस्तान नहीं आ पाए, उनकी स्थिति भी क्या है ये भी आपको बताएंगे। लेकिन जब पाकिस्तान और भारत का बंटवारा हो गया और दोनों मुल्कों की लकीरें अलग-अलग हो गई और दोनों देशों के सोचने का तरीका भी अलग हुआ, पाकिस्तान ने इस्लाम चुना और हिंदुस्तान ने लोकतंत्र चुना, तो फिर दोनों देशों में क्या-क्या हुआ ये भी आप समझिए। Bangladesh का जन्म तो 1971 में होगा, लेकिन 1947 से लेकर 1971 के बीच भारत और पाकिस्तान के बीच में उन आबादी को कैसे निशाने पर लिया गया जिनकी जनसंख्या पाकिस्तान में कम थी और पाकिस्तान में जो अल्पसंख्यक हिंदू हैं उन्हें नीचे गिराने के लिए या उन्हें किसी सरकारी पद पर न बैठाने के लिए पाकिस्तान में कैसे प्रयोग किए गए। वहां पे पाकिस्तान के कानून में इस बात का जिक्र बाकायदे है कि कोई भी हिंदू या अल्पसंख्यक वहां का जज नहीं बन सकता या किसी मुख्य पद पे नहीं बैठ सकता। लेकिन हिंदुस्तान में ऐसी व्यवस्था नहीं रही। यहां पे मुस्लिम राष्ट्रपति भी बनाए गए और दूसरे जो है अल्पसंख्यक जो धर्म है उनको भी मौका दिया गया और राजनीति में इस तरीके से कोई जिक्र नहीं है कि कल को कोई मुस्लिम प्रधानमंत्री नहीं बन सकता या मुख्यमंत्री नहीं बन सकता। हालांकि हिंदुस्तान में कोई अभी तक मुस्लिम प्रधानमंत्री नहीं बना, लेकिन मुख्यमंत्री बन चुके हैं। और हिंदुस्तान में इस बात की चर्चा अभी से होती है कि जब हिंदुस्तान का कोई प्रधानमंत्री मुसलमान होगा तो कहानी क्या होगी। लेकिन पाकिस्तान में 2 दिसंबर से लेकर 8 दिसंबर तक लगभग 120 हिंदू मंदिरों को निशाना बनाया गया और बड़ी संख्या में लोगों को चोट पहुंचाया गया और वहां पे दबाव डाला गया कि आप भारी संख्या में या तो धर्म कबूल कर लीजिए इस्लाम, नहीं तो आपके साथ बहुत बुरा होगा। उन दिनों भारत में ही आपने देखा होगा कि कश्मीर में इसी तरीके का दबाव बनाया जा रहा था और कश्मीरी पंडितों से कश्मीर से भगाने का किस्सा सबके सामने आ रहा था। पाकिस्तान में उन्नीस सौ बानवे में ये हमले इसलिए बढ़े क्योंकि हिंदुस्तान में बाबरी मस्जिद का विवाद आया था और उस विवाद का असर पाकिस्तान में पड़ा था। हालांकि उन दिनों तक Bangladesh बन चुका था, लेकिन बा-, Bangladesh की जड़ें उतनी मजबूत नहीं थी कि वो इस तरीके की कोशिश उस वक्त अंजाम दे पाए या इस तरीके से हमले एक वर्ग पे कर पाए। धीरे धीरे जैसे जैसे Bangladesh बड़ा हुआ और उस वहां भी वही सोच पैदा हुई जो सोच पाकिस्तान के भीतर थी। इसीलिए जो आंदोलन sheikh hasina को हटाने के लिए खड़ा हुआ था वो आंदोलन दरअसल sheikh hasina के लिए नहीं था, बल्कि एक अल्पसंख्यक वर्ग को मिटाने के लिए हुआ और इसीलिए पाँच सौ से ज्यादा लोगों पर हमले बोले गए, कई हिंदू परिवारों के घर तोड़ दिए गए, कई मंदिरों को निशाना बनाया गया और अभी भी ये जो आंदोलन है वो रुकने का नाम नहीं ले रहा है। हालांकि भारत के जो पत्रकार है रवीश कुमार, वो इसे जो है एक लोकतांत्रिक व्यवस्था में जनता की लूट बता रहे हैं और जनता की शक्तियों को बता रहे हैं कि ये जनता जो है ताकतवर हो गई है। लेकिन इसकी जो पूरी कहानी है वो दोस्तों साल उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान के जन्म के साथ ही रखी गई। पाकिस्तान में उस वक्त जो हिंदुओं की आबादी थी वो आबादी अगर आप देखेंगे तो आज की आबादी से बहुत कम हो गई है और पाकिस्तान में दो हज़ार तेईस के जनगणना के मुताबिक वहां पे सिर्फ एक दशमलव आठ फीसदी यानी कि पाकिस्तान की टोटल पॉपुलेशन के लगभग पैंतीस लाख ही, पैंतीस से सैंतीस लाख ही हिंदू आबादी बची हुई है, जिन पे इस बात का दबाव बनाया जाता है कि आप इस्लाम कबूल कर ले। लेकिन वही अगर आप Bangladesh में देखेंगे तो Bangladesh में जो आबादी थी हिंदुओं की वो लगभग सत्रह प्रतिशत थी जब उन्नीस सौ इकहत्तर में जब पाकिस्तान से अलग होकर Bangladesh बनाया गया था। लेकिन आज अगर आप उस आबादी को देखेंगे तो आब-, आबादी घट के हिंदुओं की सिर्फ आठ प्रतिशत रह गई है। और इसीलिए जिस तरीके से हमले हो रहे हैं उसके बाद ये उम्मीद है कि अब Bangladesh में जो हिंदू आबादी है वो आठ से घटकर पांच या चार पर आ सकती है। नेपाल भारत के अलावा हिंदुओं की सुरक्षा का जो मसला है पूरी दुनिया में है और जो मुस्लिम कंट्री है दुनिया भर में उनमें नंबर एक पे भारत है जहां सबसे ज्यादा मुसलमान रहते हैं। उसके बाद दूसरा नंबर इंडोनेशिया का आता है जहां पे बहुल संख्या में मुसलमान है और वहां पे बाकी धर्म अल्पसंख्यक माने जाते हैं। तीसरे नंबर पे आता है पाकिस्तान जिसकी आबादी आपकी यूपी से कम मानी जाती है, लेकिन वहां पे हिंदुओं की संख्या सिर्फ पैंतीस लाख है। और अगर आप देखेंगे सिखों की संख्या तो उनकी भी बहुत कम संख्या है और बाकी धर्मों की संख्या लाख में ही है, यानी कि जो दूसरी सबसे बड़ी संख्या है धर्म के मामले में वो हिंदुओं की है। और एक तरफ मुसलमानों की संख्या जो अठारह करोड़ है, बदले में पैंतीस लाख हिंदुओं के लिए वो सब कुछ वहां पे होता है जो नहीं होना चाहिए। मंदिर तोड़ने और बलूचिस्तान में जो एक घटना हुई थी उसके बारे में भी आपको जानना चाहिए। साल दो हज़ार पाँच छह में बलूचिस्तान में एक मूवमेंट खड़ा हुआ और उस मूवमेंट में जो है हिंदुओं को निशाना बनाया गया और तैंतीस लोगों को एक साथ मारा गया, जिसमें से कई पुरुष और ब-, बच्चे शामिल थे। और उस घटना ने पूरी दुनिया को एक बार ये मैसेज भेजा कि एक ऐसे देश में जहां तो कोई लोकतंत्र नहीं माना जाता, उसके बावजूद भी पाकिस्तान के भीतर एक ऐसा वर्ग परेशान किया जा रहा है जिसकी आबादी बहुत कम है। और दूसरी तरफ उन्हीं दौर में जब उन्नीस सौ अट्ठानवे में एक आयोग ने एक रिपोर्ट दी कि भारत, पाकिस्तान के भीतर जो हिंदू आबादी है वो बहुत स्ट्रगलिंग मोड में, यानी कि बहुत संघर्ष करना पड़ता है, उसी दौर में पाकिस्तान और भारत के बीच में डील हो रही थी और उस वक्त भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी और पाकिस्तान के साथ समझौता एक्सप्रेस चलाने की बात हो रही थी। तो हिंदुस्तान की तरफ से भी बहुत ज्यादा कोशिशें नहीं की गई। लेकिन जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आए सत्ता में दो हज़ार चौदह में, उसके बाद सी ए ए कानून का जिक्र हुआ और एन आर सी कानून का जिक्र हुआ और नागरिकता देने का जिक्र किया गया। कानून में इसी बात का प्रावधान किया गया कि जो अल्पसंख्यक हैं, अल्पसंख्यक मतलब जो दूसरे देशों में या पड़ोसी देशों में जो अल्पसंख्यक है उनको भारत नागरिकता देगा। इस बात का विरोध हमारे देश के मुसलमानों ने खूब किया, जबकि इस कानून में साफ-साफ लिखा गया था कि जो भी अल्पसंख्यक भारत में आएंगे उनको शरण दिया जाएगा, लेकिन मुसलमानों के लिए यह शब्द नहीं लिखा गया था, क्योंकि मुसलमान न तो पाकिस्तान में अल्पसंख्यक है और न ही बांग्लादेश में अल्पसंख्यक है, उनकी आबादी ज्यादा है। ऐसे में यह सवाल उठता है कि क्या जो भी भारत, बांग्लादेश और पाकिस्तान जैसे देशों में जो भी हिंदू वहां पे संघर्ष कर रहे हैं, क्या उन्हें वापस लाने के लिए कोशिश करेगा? क्योंकि अगर बांग्लादेश से भारत वापस लाने की कोशिश करता है तो सवाल ये होगा कि उनको बसाया, बसाया कहां जाएगा और उनके लिए रोजगार और बाकी चीजों का इंतजाम कैसे किया जाएगा। और इस देश में इस चीज की मांग उठ चुकी है और वो कई नेताओं ने मांग की शुरुआत कर दी है। बाबा बागेश्वर ने यह तक कह दिया सरकार से कि जो हिंदू भाई हैं बांग्लादेश में उन्हें भारत लाया जाए और उन्हें सुरक्षित किया जाए, जबकि और भी बाकी कई नेताओं के ये बयान आने शुरू हो गए हैं। लेकिन कुछ नेता ऐसे हैं जो यहां पर रहते हुए उन्हें यह नहीं दिखाई देता कि कहानी क्या है। जैसे यूपी के नेता अखिलेश यादव को फिलिस्तीनियों पे जब हमले होते हैं तो वो दर्द दिखाई देता है, लेकिन जब बांग्लादेश के भीतर हिंदुओं पर हमले हुए वो दर्द दिखाई नहीं देता। यही तस्वीर है, आप बाकी नेताओं की भी देखिए। अरविंद केजरीवाल अगर ये देखें कि फिलिस्तीन में कोई हमला होता तो वो बाहर आके उसमें सवाल उठा देते जेल से, लेकिन हिंदुस्तान के जो एक, एक जो वर्ग है, जो बिछड़ा हुआ वर्ग है, जो फिलहाल बांग्लादेश में रह रहा हिंदू, उसके लिए ना तो आम आदमी पार्टी, ना ही कांग्रेस, ना ही समाजवादी पार्टी, ना ही डीएमके, ना ही टीएमसी, कोई भी राजनीतिक पार्टी कुछ भी कहने को तैयार नहीं है। तो सीधे तौर पे आप ये समझिए कि जो हिंदुस्तान की आबादी है वहां पे बहुत तेजी से ग्रोथ हुआ और जो हिंदुओं की आबादी बढ़ने की जो रफ्तार थी वो साढ़े सात फीसदी कम हुई, लेकिन हिंदुस्तान में मुसलमानों की आबादी उल्टे बढ़ी तेजी से। और इसका नजारा ये रहा कि ये कहा गया दुनिया भर की रिपोर्ट में कि भारत में मुसलमान सुरक्षित नहीं है। अगर एक केस यहां पर आ जाता है तो दुनिया भर के मुस्लिम देश भारत पे सवाल उठाने लगते हैं, लेकिन जो आंकड़े हैं वो साफ साफ कहते हैं कि बांग्लादेश और पाकिस्तान के भीतर हिंदू आबादी जो है सुरक्षित नहीं है, लेकिन दुनिया भर के मुंह में दही जमी हुई है, कोई बोलने को तैयार नहीं है, कोई नेता, मंत्री, सरकार, राष्ट्रपति, कोई कुछ भी बोलने को तैयार नहीं है, क्योंकि बात हिंदुओं की है और हिंदुओं के साथ जो कुछ हो रहा है वो जो तस्वीर है शायद वो हम आपको social media पे दिखा भी ना पाएं। आप देख पा रहे होंगे कि कैसे बांग्लादेश में एक वर्ग को खास तौर से निशाना बनाया जा रहा है और ये पूरा जो एजेंडा है वो आईएसआई ने गढ़ा है, पाकिस्तान ने गढ़ा है और इसीलिए गढ़ा है क्योंकि वहां से जो हिंदू आबादी है उन पे चोट करना और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मजबूर करना कि अब आप बताइए आपकी जो सरकार है वो बहुत ताकतवर नहीं है, आपके नंबर कम आए हैं, आप पलट कर जवाब दीजिए, क्या दे सकते हैं।